कायस्थ चेतना मंच दौरा दूसरा प्याव संचालेत कायस्त चेतना मंज की तत्वधान में आज 17 मई 2022 दिन मंगलवार को प्याउ का उधगाटन संस्था की संगरक्षक डॉक्टर पवन सक्सेना एवं संस्था के वरिष्ट सदस्य पारशत सतीश कातिव मम्मा के दौरा किया गया डॉक्टर पवन सक्सेना ने कहा ये संस्था का सराहनी एक कारे है सतीश मम्मा ने कहा संस्था द्वारा समय समय पर ऐसे कारे कराने से संस्था की छवी और उज्जल होगी अध्यक्षि संजे सकसेना ने बताया संस्था दोरा एक प्याव बदाईयों रोड पर इस्तित पानी की टंकी के सामने तीन मई अक्षित रतिया से संचालित हो रहा है जिससे बदाईयों रोड पर रहागीरों के लिए बहुत आराम मिलता है चौपला पुल से लेकर कर गयाना तक कोई पानी की विवस्था नहीं है और कोहडा पीर पुलिस चौकी के आसपास भी पानी की कोई विवस्था नहीं है रहागीरों के लिए बहुत परिशानी होती है ये विचार मन में आया था इसी लिए प्याव संचालित किये गए हैं अभी दो प्याव और संचालित करने का विचार है संस्था के वरिष्ट पाध्यक्ष अखिलेश सकसेना ने सभी का स्वागत एवं आभार व्यक्त किया इस कारिकरम में महिला अध्यक्ष माय सक्सेना, परतिभा जोहरी, अभिनाष सक्सेना, बीनु सिनहा महासचिव अमिच सक्सेना, बिंदु, निर्भै सक्सेना, पंकच सक्सेना, पंच्छी, आदी लोग उपस्तित रहे कलाकार वेलफेर सोसाइटी उत्तर प्रदेश की शाखा कासगंज शांदार कलाकार स्वर्गिय हिरदेश कुमार की शरदहंजली सभा का आयोजन कासगंज के रानी लक्ष्मीबाई कम्यूनिटी हॉल में किया गया जिसमें कासगंज बरेली, बदायू, हाथरस, मुरादाबाद, मतुरा, अलीगण, एटा, मैनपुरी, फरुखाबाद, पीलीभीत, हर्दोई तथा विभिन शेत्रों के कलाकारें ने पुन्यात्मा को पुषपांजली अर्पित कर उनकी आत्मा की शांती के लिए इश्वर से प्राथना की, इस अबसर पर कलाकार वेलफेर सोसाइटी के प्रदेश अध्यक्ष अमरीश कठेरिया एडवोकेट ने कहा कि लल्ला भहिया के नाम से मशुहूर हिरदेश कुमार सिर्फ कला जगत में ही नहीं अपितू निजी छित्र में भी अपने सामाजिक कारियों की उन्होंने अपने जीवन काल में कलाकारों के हितार्त सदैव तत्पर रहने वाले लल्ला भहिया हमेशा हम सभी के दिल में रहेंगे। हुआ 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 है प्रेम प्रेम गली खोली नबर 420 यह 420 420 फेह कॉलर्स करें परेशान इंट्रूसिंग कुकर नेक्स अब रखो अपना नंबर प्राइवेट प्लस धेर सारे फीचर कुकर नेक्स नो फिकर चाट कुकर कुकर